यह है मेरे पास एक वैक्यूम क्लीनर जो कि दोस्तों काफी यहां पर जो है वैल्यू फर मनी एक बार के लिए मैं कह सकता हूं और कुछ चीजे हैं जिसको आपको ध्यान में रखना हुगा उप्राण का नाम आपको यहां पर डिस्प्ले हो रहा हुगा 900 कुछ रुपय का मैंने यह मंगाया हुआ है तो इसके बारे में बात कर लेते हैं इसके एंबॉक्सिंग करेंगे तो यहां पर सबसे पहले वैक्यूम क्लीनर देखने को मिलेगा और हाँ यह बैग भी जो है इसी में आयाता है जो कि मुझे अच्छी बात लगी और कुछ एट जिसको आप धोके दुबारा यूज कर सकते हैं मॉडल नमबर यहां पर आपको देखने को मिल दाता है पूरा एक यवार में बाहर निकाल लेता हूं आई यह डबा खाली हो गया तो इससे करते हैं साइट ठीक है यहां पर यह इंस्ट्रक्शन है किस तरीके से इसको यूज करता है तो इसको बाद में पढ़ेंगे अभी इसको हटा जाते हैं यह अटेज्मेंट रखते हैं और सबसे पहले वैक्यूम क्लेनर को निकाल लेता है यहां पर इस तरह का यहां पर मुझे एकदम काभी चीफ देखने को मिल लिए इतनी बड़िया क्वालिटी यहां पर न कि इसको करने के बाद हम इसको जो है उपन कर सकते हैं यह अगर आप इसको निकाल देते हैं उसके लगाने के लिए आपको इस तरीके से इसको बैठाना है यह अपर अच्छे करके बैढ़ गया है इसको लगाने के लिए जो है सबसे पहले आपको इस बटन को इंसर्ट करना पड़ेगा यहां इस तरीके से ठीक है उसके बाद जो है आपको नीचे से हलका सा प्रेस करोगे आराम से लग जाएगा ठीक है आपको पहले यह नहीं लगाना है पहले यहां से लगाना है तो आटो मोटा वाला है आप यहां पर अच्छे करें देख लेना के लिए लें कि इसको आपको यहां पर इस एंसरों कर सकते हैं मागी इसको आप डिरेक्टली लगा सकते हैं कोई भी प्रॉब्लम आपको नहीं आएगी और हां अगर आपको इसको भी लगाना है तो यहां पर यह भी जह इज़ुस है इसमें लगा जाता है अगर इसमें धूल वगएरा भर जाती है खाली करने का टाम आता है तो 120 वाट का यह वेक्यूम क्लीनर होने वाला है इसको आप अपनी कार के जो 12 वोल्ड का सॉकेट होता है उसको यूज़ करके यहां पर यूज़ कर सकते हैं जिसमें आपको 1500 KPA की यहां पर सक्षन फावर देखने को मिलती है जो कि मुझे अच्छी लगी और सफाई वगर भी ठीक्ता कर देता है मैंने अपनी कार की सबाई करी और इसमें यह ठीक्ता यहां पर साप कर देता है यहां पर कोई भी प्रॉब्लम नहीं आती है इसकी दूब वायर होने वाली यह कापी लंबी है आराम से आपके बूड स्पेस पहुच जाएगी dust को किस तरीके से यह निकालता है आपको display हो रहा होगा और किस तरीके से काम करता है इसके बाद हेपा filter को आपको clean करना होगा एकदम यहां पर धूल-धूल थी तो आप जका सा कहीं पर मार कर एकदम ज़ार सकते हैं कोई भी दिक्कत नहीं आएगी अगर आपको vacuum cleaner लेना है तो आप और ब्रांड की तरफ जा सकते हैं मैंने तो यहां पर experiment के लिए यहां पर ले लिया पर अगर आपको लेना है तो आप अच्छे ब्रांड की तरफ जाएं जिससे क्या होगा है नहीं को आपको पर शोरीते रहेते कि हां ब्रांड है तो ब्रांड का नाम होता है तो ब्रांड जे अच्छा काम करता है क्वालिटी आपको अच्छी देखने का मिल जाएगी आई होप दोस्तों आपको वीडियो फ़संद आया होगा वीडियो को लाइक करना अब तो दोस्तों आपसे मुला का दोगी अले वीडियो में तब तक क्लिए बाटे कर अब मा खेल कर दो